Hello students, चलिए आज हम देखते हैं Cloud Computing के MCQ question जो कि आपके exam में आने वाले हैं यह आपके most important MCQ questions हैं जो कि आपको exam में आएंगे ठीक है चलिए देखते हैं कि करके MCQ फर्स्ट question है How many types of Cloud Computing services are present अब देखें कि Cloud Computing की services कितने type के हमारे Cloud Computing हैं आपको बताया थेory में भी कतने type के होते हैं हमारे 4 type के होते हैं कितने type के होते हैं 4 type के, इसका 똑같ory answer कौन सा है सी, 4 type के कौन-कौन से हैं Public हो गया हमारा ठीक है Most public हो गया Second हमारा private हो गया ठीक है और Third हमारा hybrid हो गया और Fourth हो गया हमारा Community ठीक है? यह हमारी क्या होते हैं type होते हैं cloud services के कितने 4 चार टाइप की होते हैं ध्यान रखिएगा अब दीखिए second देखते हैं which of the following company is not a vendor of a cloud computing कौन सी company जो है vendor cloud computing को नहीं कौन सी हमारी amazon यह दो सबको पता ही होगा कौन सी amazon ही हमारी सबसे best चिंख है चली next दीखते है देखे यह question है next यह बहुत जादा important है क्यों important है देखे क्या कहा है question what does the word cloud represent in cloud computing अब जो cloud word है हमारा कौन सा जो cloud word है यह क्या represent करता है अब देखे यह cloud है बादल होते हैं हमने first lecture में बता है बादल की तरह हमारा क्या काम कर रहा है इसमें option दे रखा दी कि इंटरनेट हो गया wireless हो गया data हो डिस्क तो क्या क्या काम कर रहा है इंटरनेट है इंटरनेट बिना इंटरनेट के तो हमारा cloud computing possible ही नहीं है ठीक है cloud च्छली next question देखते हैं next क्या कह रहा है public cloud is also called as a public cloud क्या होता है इसको क्या कहते है public cloud क्या है is ka answer as a as software as a service ठीक है अब software as a service देखें यह तो आपको पता है ना कि PAS और IAS यह क्या है 3 जो होते हैं हमारे 3 जो है हमारे service model होते है platform as a servile iaas क्य Muh urban ने कि पुछ सकता है कि सर्विस model कितने टाइब क्यों होते हैं त्री टाइब के होते हैं यह ऐसे हमारा क्या होता है कि यह क्या कराता है S.A.S. हमारे जो भी Compute Natürlich, Outsource कराता है और दिख करनाथा क Henderson क करता है और यहीं हमारा क्य हुटा है यहमारा क्या होता है हमारा स अ और हम यह भी केस सकते हैं हमारא ही है आपको याद होगा जो मनें समझाया था कि upfront अफ्रंट में क्लावड किसका क्लावड क्लावड किसका कॉंबिनीशन है यह तो आपको पते हैं दो चीज का combination होता है इस किसका combination होता है हमारा एक तो प्राइवेट का होता है पॉब्लिक का यह कह सकते हैं प्राइवेट प्लस पॉब्लिक तो क्या हो गया यह और भी तो हमारे तो क्या हो गया बोत यह वाला हमारा क्या हो गया इसका अंसर हो गया ठीक है क्योंकि इन दौनों को मिला के पब्लिक हमारा पब्लिक के लिए काम करता है ठीक है अब यह दौनों मिल जाएंगे तो हमारा एक पूरा पूरी जैसे कि हमारा पब्लिक भी हो गया प्राइबेट भी हो गया हाइबड भी हो गया हमारे फोर टाइप थे अब इन सब को मिला कि हमारा एक क्या बनता है एक ऑर्गनाजिशन बनता है तो इसका अंसर क्या है करने के लिए यूज की जाती है अब देखिए अब डेफिनेशन हमारे फूर्ट करने के लिए यूज़ की जाती है क्या किती है क्लारव कम्पीटिंग की थिक कर जाती कि किसी यूजटी की टैक्निक पे circuit अगर कर जाती है यूज की जाते है ऐसे कानसर क्या हो गया पूरा लेक्चर जाके देख लीजिएगा कि वर्शलीज़ाज़ bless होता क्या है अब देखिए नेक्स्ट क्या है विच आप जी फॉल्डेंग सिस्टम प्रोवाइड लिमिटेड स्टोरेज तू दी यूजर कौन सा हमारा फीचर है कौन सा हमारा वह है यूजर वह मत्तब कि हमें प्रोवाइड कराता है प्लेटफॉर्म सर्विसेज जो कि हमें करा रहा है लिमिटेड स्टोरेज प्रोवाइड कराता है तो क्या है हमारा प्रोवाइड कराता है अब यह दोनों तो कराती है बचा कौन सा आई एक कराता है प्रोवाइड कराता है क्या कराता है हमारे लिमिटेड स्टोरेज प्रोवाइड कराता है तो हमारा अंसर क्या हु तो इसका अंसर क्या हो गया, IAS, अब देखें, next क्या है, cloud computing is the DES, क्या, computer architecture, अब cloud computing हमारा क्या है, हम cloud computing जो भी हम कर रहे हैं, वो क्या represent कराता है, हमारा किसके ऊपर इसका architecture depend है, computer में, तो हम क्या कह सकते हैं, इसका देखें, computer भी नहीं है, ठीक है, और computing dissipation भी नहीं है, बचा क्या, graphical deputation, ठीक है, हमारा क्या हो गया, first हो गया, graphical, ठीक है, cloud computing is the graphical computer architecture, अब देखें, next क्या है, amazon uses dash as the cloud platform, प्लावड प्लेटफरम पर हमारे Amazon क्या यूज करता है तीक है क्या यूज करता है AWS क्या यूज करता है AWS ठीक है यह कोशन जो बहुत ज्यादा important है क्यों देखे cloud computing का हमें नाम में बताया था जो कि type of cloud computing के कितने क्लावड कंपीटिंग होता है अभी हमने बात की ती4 टाइप के होते हैं ठीक अभी यह कोश्चिन क्या कह रहा है हमारा how many steps does the deployment stage in cloud computing अभी क्लावड कंपीटिंग में हमारी कितनी स्टेज होती है स्टेज को कि हमका कहते हैं Cloud computing का दूसरा नम है हमारा आपको याद होगा जब यह लिया था फरस्ट पढ़ा रहते हैं कि क्लाउड कम टाइप ख्लाउड को एक्जामें दूसरी नहीं से भी आ सकता है किस नहीं से आगा deployment model क्या होते है और ये कितने टाइप के होते हैं चार टाइप के होते हैं आपके कितने प्रकारके होते हैं fouraspeare के होते है deployment देखे, SAS भी नहीं करता, XAX भी नहीं करता, हमारा SAS का, एक cloud-based environment for the application and resource design, जो भी हमें एक environment प्रोवाइड कर आता है, मतलब कि हमें एक जगह दे रहा है resource के लिए, जैसे कि एक design करने के लिए, किसी भी चीज को design करने के लिए, वो कौन से example देखे, तो कौन सा हमारा platform देता है, इससे की Google app, अब Google app, इतने सारे Google app होते हैं, महाँ पर हम क्या करते हैं, एक resource मिलता है हमको, जैसे की एक और हो गया example, हमारा best example, कौन सा हो गया, WordPress, ठीक है, यह हमारा क्या होते है, यह platform प्रेवाइड करा रहे है, रन टाइन के ल लेंगे exam से related, जो की बहुत ज़्यादा most important question होंगे, MCQK.